Pyramid नाम तो सुना ही होगा, जो दुनिया के सात अजूबों में से एक है। वैसे तो यहाँ एक pyramid का इतिहास 4000 वर्ष पुराना बताया जाता है, लेकिन आज भी इन पिरामिडों से जुड़ी कई रहस्य हैं जिनके बारे में किसी को भी नहीं मालूम है। pyramid के बारे में बताया जाता है कि गिजा का महान pyramid 2580 ईसा पूर्व में बनवाया गया था। इसे कुफू के pyramid से भी जाना जाता है। इस pyramid को प्राचीन मिस्र के राजा कूफ के शव के संरक्षण के लिए बनवाया गया था। गिजा के ग्रेट pyramid की ऊंचाई करीब 450 फीट है। वहीं इस pyramid के नीचे का भाग वो 13 एकड़ में फैला हुआ है, जो लगभग 16 फुटबॉल मैदान जितना बड़ा है। इस pyramid को बनाने में 24 लाख पत्थर बॉक्स का इस्तेमाल किया गया था, जिनका वजन करीब पाँच अरब इक्कीस करोड़ किलोग्राम है। इन पत्थरों में लाइमस्टोन और ग्रेफाइट शामिल किया गया है। इस pyramid को बनाने में इस्तेमाल किए गए पत्थरों का वजन दो टन से तीन और पत्थरों का वजन तो पचास हजार टन है। इनमें सबसे हैरानी की बात यह है कि आज के समय में किसी क्रेन से अधिकतम बीस हजार टन किलो तक का ही वजन उठाया जा सकता है, तो उस समय पैंतालीस हजार किलो वजन पत्थर कैसे उठाकर लाए गए होंगे। लेकिन pyramid में कुल कितने तहखाने हैं इसके बारे में तो कोई नहीं जानता है, लेकिन अभी तक ये शोध मुताबिक इसमें तीन तहखाने मिले हैं, आधार तहखाना, राजा का तहखाना और रानी का तहखाना। लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि राजा के तहखाने में ना तो कोई राजा की मम्मी मिली और ना ही रानी की तहखाने में मम्मी, जबकि इस pyramid की राजा और रानी के शव के संरक्षण के लिए बनाया गया था। इन pyramid की ऐसी जगह पर बनाया गया है कि इन्हें इजराइल की पहाड़ों से भी देखा जा सकता है। ऐसा कहा जाता है कि मिस्र के ये pyramid चांद से भी दिखाई देते हैं। गिजा के pyramid को इस तरह बनाया गया है कि इसके अंदर का तापमान हमेशा नियंत्रित बना रहता है। pyramid के बाहर का तापमान चाहे कितना भी गर्म हो, लेकिन इसके अंदर का तापमान 20 से 25 डिग्री सेल्सियस तक ही रहता है। इसके अलावा यह pyramid किसी भी तरह के भूकंप को झेल सकता है। और ये थी pyramid के बारे में रहस्य भरी स्टोरी। जो आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।